आपका question है in figure PQRS is a square and SRT is an equilateral triangle prove that first is PT is equal to QT and second is your angle TQR is equal to 15 degrees तो यह आपका एक figure है यहाँ पर आपका PQRS यह आपका एक square है और यह जो उपर है TSR is an equilateral triangle आपको prove क्या करना है आपको prove करना है PT that means यह जो blue one line है PT is equal to QT blue one line आपको prove करना है first one और second way angle तो हम देखते हैं कैसे कर सकते हैं सबसे पहले इसने क्या कहा PQRS is a square तो same चीज हम लिखते हैं PQRS is a square अगर यह square है तो इसके four sides are equal तो इसके सब्सक्राइम चीज लिखते हैं तो PQ तो हमारा आजाएगा PQ is equal to qr is equal to rs is equal to sp that means PQ is equal to qr is equal to rs is equal to sp तो यह four sides equal हो गए क्योंकि यह सब्सक्राइम तो इसके सब्सक्राइम तो हमारा क्या हो जाएगा इसके साब से आपका angle P is equal to angle q is equal to angle r is equal to angle s that is equal to 90 degrees why means they are perpendicular to each other ठीक है तो square की property हो गई दो चीज नेक्स्ट अब आपको क्या करना है प्रूब करना है क्या प्रूब करता है P T is equal to qt ठीक है नो तो आपको यह वाला प्रूब करना है और यह प्रूब करना है तो हम लेंगे दो ट्रैंगल that is your जब P S T तो हमने ले लिया ट्रैंगल P S and T and triangle सेकेंड वाला ट्रैंगल आप इस साइड का Q R and T Q R and T ठीक है दो ट्रैंगल ले लिए यह दोरों ट्रैंगल में आप देखो this side P S is equal to Q R P S is equal to Q R है ना तो आपका कहां पर है यह वाला Y means it's a square है ना पहले इसके दे रखा है it's a square तो आपके चारो sides equal है तो आपका क्या है this side is equal to this side हमने ले लिया second आपको यह वाला लेना है this is equal to this Y means they are equilateral triangle तो आपका क्या आगया T R this और इस साइड से ले लो T S T S is equal to T R यह आपका आया square के साथ से और यह आपका आया equilateral triangle के साथ से है कि कर दोनों चीज हो गई है आपका क्या क्या हो गया यह side हो गई और आप देखोगे in equilateral triangle every angle is 60 degrees तो सेम चीज हम लिखते हैं querokay, क्यार आपका क्यान चीज हो गई हो गउ हो गया SUPER डचीज हो, से मुरे आपका क्या यह GREँ बचैज हो गया अल अल आपका तो आपका क्या आएगा देखो नीचे की तरफ इस स्क्वेर यहां पर भी स्क्वेर है यह आपका 90 डिग्रीज आ जाएगा और उपर की तरफ आपका क्या है इकुलेटरल ट्रैंगल दोनों साइड में तो यह आपका है 60 डिग्रीज तो आपका क्या हो गया एंगल आर इस एक्वल टू एंगल एस तो इसके हिसाब से आपका आगया एंगल आर इस इक्वल टू एंगल एक्स डैट इस इक्वल टू आपका है तो आप देखोगे क्या क्या हो रहा है यहां पर सबसे पहले आपका है साइड तो यह वाला हो गया आपका साइड यह वाला भी आपका हो गया साइड और यह वाला आपका हो गया तो आपका क्या हो गया बाई से एस क्राइटेरियल रूल तो आप लिख सकते हो बाई से एस कॉंगरेट क्राइटेरियल कि हिसाब से आपका क्या हुआ यह दोनों ट्रैंगल्स आपके क्या होगे सेंव चीज़ लिखते है तो ट्रैंगल कि कि एस टी कि एंड्राइंगल कि एक यूँ आर्टी नोट एंड या कांग्रेंट नउ कि तो अगर यह दोनों कांग्रेंट हो गए हैं तो हमारा यह साइट्स भी equal हो जाएंगे तो same चीज हम लिखते है therefore आपका क्या है P T is equal to Q T by C P C T by C P C T ठीक है तो हमने first वाला prove कर लिया second इसने क्या कहा T Q R is equal to 15 degrees अब 15 degrees आपको क्या prove करना है T Q R T Q R यह वाला एंगर आपको prove करना है it's a 15 degrees तो हमारा इसमें क्या है यह वाला triangle देखो इसके दर आपका क्या दिया हुआ है triangle कौन सा वाला है T R Q T R E in this आपका R is 150 degrees हमने यहां का prove कर दिया तो angle R is equal to 150 degrees और आप देखोगे कि यह आईस्रोस्लेस ट्रेंगल है यह स्क्वेर है तो स्क्वेर का वन पार्ट इस आईस्रोस्लेस ट्रेंगल स्वन पार्ट एक पार्ट है है ना यह जो स्क्वेर है इसका एक यह जो पार्ट है एस आ इस कॉमन फॉर एकुलेटर ट्रेंगल एस वैल एस स्क्वेर है तो आपका जो एस आर है यह कॉमन इसके अंदर है कि नहीं है तो डैट मीन्स आपका यह जो साइड होगी सेम साइड आपकी यह भी होगी और यह भी होगी यह यहाँ पर जितने भी रेट कलर की साइड से और आर इक्वाल है कि तो हम यहां पर लिख सकते हैं कि ट्रेंगल क्या है अमारा यह देखो कि यह वाला जो ट्रेंगल है आपका इसके अंदर आपके एवरी साइड सार इक्वल डैट मेंस आपका यह एंड यह दोनों साइड सीक्वल है in triangle Tsr it is a equator तो that means this is equal to this, this is equal to this तो और दूसरा आपका square है तो आपका Sr is common तो हम यहां लिख सकते हैं 1. sr is common if sr is common तो आपका क्या हो जाएगा this side that is your qr यहां लिख सकते हो आप qr is equal to rt अगर यह दोनों sides equal हो गया तो यह आपका हो गया isosless triangle तो यह वाला triangle आपका क्या हो गया isosless तो आगर यह isosless triangle हो गया आपका तो क्या होगा इसके opposite angles are equal that means आपका qtr तो आपका आगया angle qtr is equal to angle next angle आपका क्या है qtr दूसरा आपका हो गया यह वाला rqt rqt तो यह आपका क्या है isosless triangle और हमको यह भी पता है कि एक triangle के अंदर total sum is 180 degrees तो r हमारा lse हमने find out करका है क्या है आपका 150 degrees 150 degrees प्लस आपको यह find out करना है तो और यह angle दोनों angle हमारे क्या है same है as per isosless triangle तो हम यहाँ पर लिख सकते हैं 2 और आपका है angle tqr is equal to 180 degrees ठीक है ना तो 2 tqr आपका क्या है 2 angle tqr is equal to 180 degrees minus 150 degrees तो आपका कितना आ गया 30 degrees तो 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 2 tqr is equal to 30 degrees तो tqr क्या हो गया आपका angle tqr is equal to 30 degrees by 2 that gives you 15 degrees तो तो आपका 50 degrees भी निकल गया इस टाइप से आपको निकालना है इसको ठीक तो तो प्कालना ही ठीक çासरा गया रपका मुपक्पचमश Dios